Welcome back friends, this is current affairs funda. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इनपुट आउटपुट के बारे में। ये आपके SBI PO, IBPS किसी भी अदर एग्जाम्स में भी आ सकते हैं। ये हमारा प्रैक्टिस सेट का क्वेश्चन नंबर टू होगा और इस क्वेश्चन में हम एक हाई लेवल क्वेश्चन की बात करेंगे। दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना, कभी भी कोई भी क्वेश्चन अगर वो हमें पैटर्न समझ में नहीं आता तो वो हमारे लिए ऑटोमेटिकली हाई लेवल हो जाता है, लेकिन अगर हमने उस तरीके के पैटर्न की एक बार प्रैक्टिस की होती है तो फिर हमें क्वेश्चन एग्जाम्स में बनाने में काफ़ी मदद मिल जाती है। तो कुछ एग्जाम में आया हुआ पैटर्न नहीं होगा, उसकी हम यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे ताकि अगर ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में दोबारा आए तो आप उसको आसानी से बना लें। तो जो लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं उस चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कर लें और बेल आइकॉन पर क्लिक कर लें ताकि हर एक अपडेट आप तक आता रहे। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अपने डाउट पूछें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अब सबसे पहले यहाँ पर हम पैटर्न समझते हैं कि बेसिकली क्या है। देखो इसमें ये हमारा इनपुट दिया है और स्टेप वन से लेकर ये जो टोटल हमारे आठ स्टेप हमें दिए हुए हैं, ठीक है। अब एक एक करके समझते हैं कि बेसिकली यहाँ पर चल क्या रहा है। देखो eight twenty seven cost one two five wood two one six sixty four seven eight, ठीक है। अब हमें देखना है कि स्टेप वन में क्या लिया, डब्ल्यू से नंबर स्टार्ट कर दिया। देखो यहाँ पर काफी सारे अल्फाबेट्स हैं तो उसमें हमने डब्ल्यू वाला अल्फाबेट ले लिया। तो हम ये कह सकते हैं कि स्टेप वन में हमने क्या किया कि जो हमने अल्फाबेट लिया वो हमने किस पैटर्न में लिया है, जेड टू ए वाले ऑर्डर में लिया है, ठीक है। अब स्टेप टू की बात करते हैं। स्टेप टू में इन्होंने पिक कर लिया वन टू फाइव को, तो नंबर तो हमारे पास में ट्वेंटी सेवन है, वन टू फाइव है, टू वन सिक्स है, सिक्सटी फोर है और एट है। तो इन्होंने वन टू फाइव को किस तरह से लिया, आप थोड़ा सा सोचिए। अब मैं आपको बताता हूं। जैसे ही आप इसका आउटपुट देखेंगे, कोई भी इनपुट आउटपुट का अगर आप लास्ट स्टेप देखते हैं जो कि फाइनल स्टेप होता है, तो लास्ट स्टेप देखने पर आपको एक चीज कुछ पता चल जानी चाहिए। देखो यहां पर इन्होंने W O U L D would लिया है, तो ये फाइव लेटर का वर्ड है और पांच का क्यूब जो होता है 125, उसको इन्होंने स्टेप सेकंड में पिक कर लिया था। इसके बाद में स्टेप टू में हम क्या कह सकते हैं कि जो अल्फाबेट थे उनका क्यूब जो है वो पिक करा है यहाँ पर, ठीक है, इसको पिक कर लिया। अब दोस्तों स्टेप थ्री की अगर बात की जाए तो step one two three, step three में देखो आपका कॉस्ट आ गया है, ठीक है। स्टेप थ्री में इसका मतलब अल्फाबेट तो आएगा, लेकिन अल्फाबेट किस ऑर्डर में आएगा, वो आएगा ए टू जेड के ऑर्डर में, ठीक है। अब ये चीज आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर क्या फंडा चल रहा है। और जो स्टेप फोर होगा, फिर से जो अल्फाबेट आया इसका क्यूब यहाँ पर। अब एक बार हम यहाँ प्रैक्टिकल कर लेते हैं ना। W से हमने पिक कर लिया, इसके बाद में W पांच लेटर का था तो इसका क्यूब आपने स्टेप सेकंड में वन टू फाइव कर लिया, तो ये दो अरेंज हो गए। स्टेप थर्ड में हमने क्या किया कि वुड और 125 एज it is रखा, कॉस्ट को अरेंज कर दिया, क्योंकि थर्ड स्टेप में हम अल्फाबेटिकली ए टू जेड की बात करेंगे तो सबसे पहले सी आएगा, क्योंकि सी से पहले ए और बी आते हैं, तो ए और बी इसमें दिया नहीं है तो सी आ जाएगा। अब स्टेप फोर्थ की बात की जाए तो वुड और 125 और कॉस्ट ये तीन पहले ही आ चुके थे। अब देखो एक दो तीन चार, चार लेटर हैं, चार का क्यूब कितना होता है, चार का क्यूब होता है 64। तो देखो 64 आपको सबके क्यूब भी यहाँ पर दिए हुए हैं। अल्टीमेटली ऐसा नहीं कि नंबर हम खुद से बना रहे हो, ओके, 27 ये 3 का क्यूब है, ये 5 का क्यूब है, और ये है 6 का क्यूब, ये है 4 का क्यूब और ये है 2 का क्यूब। तो सारे नंबर्स आपको यहाँ पर दिए। अब आप देख सकते हो 5 है तो यहाँ पर 125 आया, यहाँ पर 4 है तो 64 आया, 3 था तो 27 आया, 2 था तो कितना आया, 8 आया है, और यहाँ पर 6 है तो कितना आया, 216 आया। आई होप आपको पैटर्न समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन आप आसानी से बना लोगे, लेकिन अभी तो हमने स्टेप करके बनाया है। अब हम इनपुट को सेम इसी मेथड से इन लाइन बनाएंगे। एक लाइन में कैसे बनाएंगे और क्या-क्या चीजें यहाँ पर फॉलो होंगी उन सबको हम एक बार देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या यहाँ पर आ जाएगा, वुड आएगा, तो ये पहला स्टेप आपका बन गया, ठीक है। अब ये 5 लेटर का वर्ड है, फिर आपको 125 लेना है, तो 5 का क्यूब लेना है ना, तो 125 इसको आप नंबर 2 दे दो। देखो इसको नंबर मैंने क्यों 2 दिया, क्योंकि इस नंबर के लेफ्ट में अभी नंबर अरेंज होने बचे हुए हैं। जब आप किसी भी नंबर को या फिर अल्फाबेट्स को कोई भी स्टेप दोगे और अगर उसके लेफ्ट में चीजें अरेंज नहीं हुई हैं तो वहां पर उसको कंप्लीट नंबर दे दिया जाएगा। अगर उसके लेफ्ट में कोई ऐसा एलिमेंट नहीं बना है तो फिर वो क्या हो जाएगा, वन ए या टू ए इस तरह से हो जाता है, जैसा कि अभी हम देखने को हमें यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। वुड और 125 हो गया। अब हम क्या लेंगे, सी वाला लेटर लेंगे, ओके। तो सी वाला हमने स्टेप 3 लिया और ये 4 लेटर का है तो 4 का क्यूब कितना होता है, 64 होता है। तो आप देख लो 4 को हम नंबर दे लेंगे क्योंकि 4 के लेफ्ट में काफी सारे नंबर जो बचे हैं जो भी अरेंज होने बकाया है, ठीक है। अब 4 के बाद में अगर हम फिफ्थ की बात करेंगे तो देखो W, W के बाद में आपका क्या आएगा, जेड टू ए की फॉर्मेट में आगे बढ़ोगे तो आपको टी वाला नंबर मिल जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा, फिफ्थ पोजीशन हो गई यहाँ पर, ठीक है। अब जैसे ही 3 का क्यूब क्या होता है, 27 होता है ना, तो देखो इस 27 को नंबर देंगे क्योंकि 27 के लेफ्ट में एक जो इट बचा है ये भी हमारा बकाया है, ओके। तो हम इसको 6 पोजीशन दे देंगे, ठीक है। अब 6 हमने पोजीशन यहाँ पर दे दी। अब 27, अब इसके बाद में अब हम अनदर टर्म्स में बात करेंगे जो सेकंड आपका ए टू जेड की फॉर्मेट में होगा, ओके। तो इसके बाद आपका क्या आ रहा है, यहाँ पर 7 लिखा हुआ है और तो कोई है नहीं, और 8 लिखा है, तो ऑब्वियसली अगर कॉस्ट अरेंज हो चुका है तो कॉस्ट के बाद में 8 होगा, ठीक है। तो देखो ये क्या हो जाएगा, सेवेंथ स्टेप इसको क्या दे सकते हो, नहीं दे सकते क्योंकि इसके लेफ्ट में कोई नंबर नहीं बचा है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये दोस्तों हो जाएगा सिक्स ए, ठीक है, क्योंकि इसके लेफ्ट में कोई नहीं बचा अरेंज होने को, तो इसलिए हमने इसको सिक्स ए यहाँ पर दे दिया, ठीक है। अब ये 2 का है तो 2 का क्यूब क्या होगा, 8 होगा, तो आप देख लो 8 कहाँ पर आ रहा है, 8 ही आ रहा है। तो क्या आप इसको सेवेंथ नंबर दोगे, बिल्कुल देंगे क्योंकि इसके लेफ्ट में अभी 7 बचा है, 2216 बचा है, ये अरेंज होने बकाया है, तो इसको हमने सेवेंथ स्टेप दे दिया, ठीक है। अब ध्यान रखना कि अब क्या आएगा आपका, अब अल्फाबेट आएगा जेड टू ए वाले ऑर्डर में, तो ये वाला आपका केवल 7 बचा है, इसको आप 8 नंबर दे दो, ठीक है। अब 8 दे दिया, अब 8 के बाद में क्या आपका बचता है, ये बचता है, तो ये तो ऑटो अरेंज हो जाएगा, तो इसको हम क्या नाम दे देंगे, एट ए, ओके। अब देख लो 8 स्टेप में हमने इसको पूरा डन कर दिया और जो चीज यहां पर हमने लिखी है वही चीज दोस्तों हमारी यहां पर भी निकल कर आई है, ठीक है। पहले क्या आया कि सिक्स ए एट, और सिक्स पोजीशन ट्वेंटी सेवन जो आपको हमने इसको दी थी। फिर third cost two one two five, first position आपकी वुड की थी और एट ए आपका टू वन सिक्स था और जो टी एच ई था द, ये आपका फिफ्थ था और सिक्सटी फोर था फोर्थ पोजीशन का, फोर्थ स्टेप था और सेवन क्या था, एट स्टेप था और जो नंबर एट था वो कितना था, सेवेंथ स्टेप था। ये हमने बना लिया। अब इस पर आधारित कुछ आपसे प्रश्न पूछे जाएँगे तो उनकी हम यहाँ पर बात करते हैं। अब देखो क्वेश्चन में क्या है कि आपको एक इनपुट दिया है, ये वाला इनपुट दिया है। अब क्वेश्चन पूछा रहा है कि how many steps will be required to complete the arrangement, मतलब कि यहाँ पर कितने अरेंजमेंट, इस अरेंजमेंट को कंप्लीट करने में कितने स्टेप्स की जरूरत हमें पड़ेगी, ठीक है। अब क्या करते हैं कि हम ऐसा तो नहीं कि step one, step three, step four, step N तक लिखते जाएँगे और फिर बताएँगे कि हम एक पेज में भर के कि हमने छह स्टेप बने, हम एक लाइन में इन लाइन करके आपको दिखाएँगे। ओके, सबसे पहले आपका क्या है, देखो पैटर्न वही चल रहा है कि स्टेप वन में अल्फाबेट जेड टू ए, उसके बाद जो नंबर अल्फाबेट आया उसका क्यूब, फिर अल्फाबेट ए टू जेड, फिर उसका क्यूब, फिर जेड टू ए, फिर उसका क्यूब, फिर ए टू जेड उसका क्यूब, ठीक है। आ जाते हैं यहाँ पर। अब सबसे पहले देखो सबसे बड़ा वाला अल्फाबेट क्या है जो जेड टू ए के ऑर्डर में पड़ेगा, व्हीकल, और इसके अलावा कुछ नहीं दिख रहा है, तो व्हीकल को क्या करेंगे हम फर्स्ट नंबर यहाँ पर दे देंगे। ओके, अब व्हीकल कितने डिजिट का है, तीन और तीन छह और एक सात का है, तो सात का क्यूब क्या होता है, थ्री फोर थ्री होता है, तो सेकंड पोजीशन किसकी हो जाएगी, टू फोर थ्री की हो जाएगी। अब देखो थर्ड स्टेप आपको किसमें देना है, अल्फाबेटिकली अब आपको देखना है ए टू जेड के फॉर्मेट में, ठीक है, ये चीज आपको देखनी है। तो आपको यहाँ पर क्या मिला है, डिस्कस्ड है, इंक्रीजिंग है, प्लेटफॉर्म है, एलिजिबिलिटी है। तो पहले ए बी सी डी आता है ना, डी के बाद तो ई आता है। तो देखो डी को क्या आप थर्ड पोजीशन दोगे, बिल्कुल नहीं दोगे, क्योंकि यहाँ पर ये इकलौता ऐसा एलिमेंट है जिसके लेफ्ट में कोई भी एलिमेंट अरेंज होने को नहीं बचा है। तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा टू ए। ओके, ये ऑटो अरेंज हो रहा है यहाँ पर, फाइन। अब थर्ड पोजीशन किसको देंगे, तीन और तीन छह और तीन नौ, ठीक है। तो ये क्या है आपका, इसमें कितने लेटर्स आ रहे हैं, तीन और तीन छह और तीन नौ आ रहे हैं, ठीक है। तो नौ का क्यूब क्या होता है, ये आपका होता है सेवन टू नाइन। तो थर्ड पोजीशन किसको मिल जाएगी, सेवन टू नाइन को हमने थर्ड पोजीशन दे दी, ठीक है। अब फोर्थ की अगर मैं बात करूँ तो फिर से आपको जेड टू ए के ऑर्डर में चलना होगा। व्हीकल चल चुके थे तो आपका प्लेटफॉर्म आ जाएगा, ये आपको फोर्थ पोजीशन यहाँ पर दे दी जाएगी, ठीक है। अब देखो इसमें कितने लेटर हैं, तीन और तीन छः और दो आठ है। आठ का क्यूब क्या होता है, पाँच सौ बारह होता है, तो ये फिफ्थ हो जाएगा। इसको हमने फिफ्थ इसलिए दिया क्योंकि अभी इंक्रीजिंग बचा है और तेरह सौ इकतीस बचा है, ये अरेंज होने हमारे बकाया है। फिफ्थ पोजीशन आपकी आ गई पाँच सौ बारह है। अब आपको क्या लेना है कि अल्फाबेटिकली ए टू जेड लेना है। तो देखो सिक्स पोजीशन हमको किसको देंगे, एक एलिजिबिलिटी बचता है और आपका एक इंक्रीजिंग बचता है यहाँ पर, ठीक है। तो पहले A B C D E आता है, उसके बाद में तो एफ जी एच आई आता है, तो पहले ई वाला लोगे तो ई को क्या दे दोगे, सिक्स पोजीशन हमने दे दिया यहाँ पर, ठीक है। अब इसमें नंबर देख लो कितने हैं, तीन, तीन छः, तीन नौ, दो ग्यारह, ग्यारह का क्यूब कितना होता है, तेरह सौ इकतीस होता है।
तो ये कितना हो जाएगा? अब देखो 11 का क्यूब हम लेंगे तो यहाँ पर आप क्या इसको सेवन पॉइंट दोगे? बिल्कुल नहीं दोगे, क्योंकि इसके लेफ्ट में ऑटोमेटिकली ये नंबर आपका अरेंज हो चुका है, अरेंज नंबर है, तो यहाँ पर हम इसको नया नंबर नहीं दे सकते, हम क्या देंगे? सिक्स ए। ओके, अब 1331 के बाद क्या आना चाहिए? जेड टू ए के ऑर्डर में आपका नंबर क्या बचता है? केवल आपका एलिजिबिलिटी। देखो ये आपको तुरंत मिल गया है, तो क्या इसके लेफ्ट में कोई नंबर बचा है जो अरेंज होने को बचा हो? नहीं बचा है, तो इसको आप क्या दे दोगे? सिक्स बी। ये भी ऑटो अरेंज यहाँ पर हो रहा है। अब इंक्रीजिंग कितने लेटर्स का है? तीन और तीन छः, तीन नौ और एक दस, दस लेटर का है, तो दस का क्यूब क्या होता है? एक हजार होता है, तो ये क्या हो जाएगा? सिक्स का सी। ये भी आपका एकलौता नंबर मिला, ये भी ऑटो अरेंज। तो देखो लास्ट स्टेप में आपकी तीन से चार चीजें ऑटो अरेंज हो गई, तो इन्हीं चीजों के ऊपर हमें फोकस करना है। ओके, और अगर आपसे कोई कहे कि आप अब लास्ट स्टेप हमें लिख के दिखाइए कि आपका फाइनल स्टेप, टोटल स्टेप कितने चाहिए होंगे, यहाँ पर छह स्टेप चाहिए होंगे, तो क्वेश्चन पूछ रहा है how many steps will be required to complete the arrangement. तो यहाँ पर हमें टोटल कितने स्टेप चाहिए होंगे? छह स्टेप में हमारा कंप्लीट होगा। अब कोई कहे कि आप लास्ट स्टेप लिख के दिखाइए, तो लास्ट स्टेप आपको कैसे लिखना है? सबसे पहले आपका वन आएगा, ठीक है, फर्स्ट स्टेप, इसके बाद में क्या है? सेकेंड आएगा आपका, फिर क्या आएगा आपका थर्ड एलिमेंट वाला आएगा, थर्ड पोजीशन वाला, फिर क्या आएगा? देखो सेकंड के बाद में यहाँ पर टू ए बी था, तो टू ए बी यहाँ पर आएगा, ठीक है, टू के बाद टू ए, फिर थर्ड आएगा, और थर्ड के बाद में आपका मैं टिक मार दे रहा हूँ जो जो हमारे होते जा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, तो इससे हमें पता चलता रहेगा क्या क्या हमने डन कर दिया है। अब हमने थर्ड को भी कर दिया, अब थर्ड के बाद में आपका क्या है? फोर्थ है, तो हम यहाँ पर फोर्थ को पिक कर लेंगे। फोर्थ के बाद में आपका फिफ्थ आएगा, और फिफ्थ के बाद में आपका क्या आएगा? सिक्स पोजीशन वाला एलिमेंट आएगा, और उसके बाद में क्या आएगा? सिक्स ए, ये ऑटो अरेंज हो रहा है, फिर सिक्स बी, ये भी ऑटो अरेंज हो रहा है, और सिक्स सी, ये भी ऑटो अरेंज हो रहा है। तो देखो छह स्टेप केवल जरूरत हुई, लेकिन छठे स्टेप में ही ये वाला भी फिक्स हो गया, ये भी फिक्स हो गया, ये भी फिक्स हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हम ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब एक हम और क्वेश्चन यहाँ पर पिक करते हैं, सेकंड क्वेश्चन दोस्तों। तो जो चीज अभी हमने पीछे की थी उसको हमने इस फॉर्मेट में लिख लिया है, ताकि हमें बार-बार आप अपनी कॉपी में तो इस चीज को लिख कर रखोगे ना तो आपको प्रॉब्लम यहाँ पर बिल्कुल नहीं होगी। सेकंड क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए तो इसमें कहा है in step third, third step में आपसे कहा है कि which element is third to the right of vehicle. अब देखो थर्ड स्टेटमेंट आपको कैसे लिखना है कि सबसे पहले आप वन लिखेंगे, फिर टू, फिर टू ए, और उसके बाद में थर्ड, और फिर उसके बाद में रिमेनिंग, जो भी आपके रिमेनिंग बचे हैं जो अनअरेंज हो उनको लिख देंगे। तो देखो फर्स्ट पोजीशन पर आपका क्या था? व्हीकल था, तो हमने व्हीकल को यहाँ पर लिख दिया। ओके, सेकंड पोजीशन पर कौन था? थ्री फोर थ्री था, थ्री फोर थ्री को लिख दिया। ओके, अब थर्ड सेकंड ए पर कौन था? डिस्कस था, तो हमने डिस्कस्ड को यहाँ पर लिख दिया। टू ए, थर्ड पोजीशन पर क्या था? टू सेवन टू नाइन। तो तीन स्टेप हमने पूरे कर दिए हैं। तो आप देखो किन किन को हम यहाँ पर कवर कर चुके हैं। टू को कर लिया है, वन को कर लिया है, और ये हो गया है, और ये हो गया है, इतना हो चुका है।
इतनों को हमने अरेंज कर दिया थर्ड स्टेप में। अब बचे कितने एलिमेंट हैं, एक आपका 1331, जो लाइन से बचे सब ऐसे ही लिख दो, 1331, फिर आपका इंक्रीजिंग बचता है, फिर आपका क्या बचता है 512 बचता है, फिर आपका प्लेटफॉर्म बचता है, फिर 1000 और फिर एलिजिबिलिटी। ठीक है, अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि स्टेप थर्ड में which element is third to the right of vehicle. Vehicle यहां पर है, व्हीकल के थर्ड राइट में, फर्स्ट सेकंड थर्ड राइट, ये वाला आ गया ना, थर्ड राइट, थर्ड राइट की यहां पर बात हो रही है, तो थर्ड राइट में क्या आ जाएगा 729, तो ये हमारा राइट आंसर यहां पर हो गया। आई होप आपको बहुत ही क्लियर कट समझ में आ रहा होगा। दोस्तों कहीं पर जरा सा भी कंफ्यूजन लगे आप तुरंत कमेंट करें, और हम अगर हमें लगेगा कि हाँ आपका डाउट जेन्युइन है तो हम जरूर आपको उस डाउट के लिए रिप्लाई करेंगे। थर्ड क्वेश्चन की यहाँ पर हम अगर बात करें तो इसमें कहा है कि which of the following will be at the six position from the right end in the step 6, मतलब कि लास्ट स्टेप, अभी तक टोटल 6 स्टेप बन रहे हैं हमारे, तो स्टेप 6 की बात हो रही है, स्टेप 6 में राइट पोजीशन से 6 एलिमेंट बताना है आपको। ठीक है, तो क्या कर लेते हैं कि हम स्टेप 6 को यहाँ पर एक बार लिख लेते हैं। फाइन, अगर आप स्टेप 6 को नहीं भी लिखते हो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप नंबरिंग डायरेक्ट डाल दो, 1 2 2 ए, इसके बाद में 3, फिर 4, फिर 5, फिर 6, 6 ए, 6 बी और 6 सी। यही तो था ना आपका, हमने सारे नंबरिंग लिख दिए कि ये हमारा 6 स्टेप इस तरीके से आएगा। ठीक है, अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि which of the following will be at, at the six position from the right end. ये राइट एंड है आपका, राइट एंड से from the right end 6 position आपको देखना है। तो देखो फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स, सिक्स पोजीशन ये वाली आएगी 4 नंबर पे, और 4 नंबर पे एलिमेंट क्या दिया, 4 नंबर पे एलिमेंट दिया आपको प्लेटफॉर्म। तो आप यहां से तुरंत पिक करके लिख दोगे कि प्लेटफॉर्म हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, एक चीज में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, उसको मैं क्लियर कट करना चाहूंगा। यहां पर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि which of the following will be, इसमें से कौन सा जो होगा 6 position from the right end. देखो राइट एंड आपको यहां पर मिलेगा और लेफ्ट एंड यहां पर आपका ये होता है। तो अगर राइट एंड से काउंट करना है तो आपको जो लास्ट वाला एलिमेंट है इसको आप 1 मार्क्स जरूर देंगे, 1 2 3 4 5 एंड 6। ठीक है, तो हमारा ही आ गया। अब ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन कहे कि जो लास्ट एलिमेंट है, ठीक है, उस एलिमेंट से आपको 6 बताना है, तो लास्ट एलिमेंट ये हो गया। अब लास्ट एलिमेंट से देखना है, मतलब कि सिक्स सी के।
आपको लेफ्ट में जाना है सिक्स पोजीशन पर, तो आप इसको छोड़कर तब आपका नंबरिंग ही हो जाएगी 1 2 3 4 5 6। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, तो जो आपका ऑर्डर होता है उसके साइड में बिल्कुल राइट आता है और इधर आपका लेफ्ट आ जाता है। तो जब आप राइट से नंबर काउंट करेंगे तो जो लास्ट एलिमेंट होगा उसको भी काउंट करते हैं। कुछ लोग यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं, इसलिए मैं आपको ये वाला फंडा भी क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है। अब आ जाते हैं फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर। हम यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन में दोस्तों दिया है which step will be the following output, इसमें से कौन सा जो है ये आउटपुट जो दिया हुआ है ये होगा। तो ध्यान रख लो यहाँ पर कि व्हीकल को हमने पहला स्टेप दिया था, फिर क्या था सेकंड स्टेप 343 था, वो भी ठीक है। ये आपका ऑटो अरेंज हो गया था सेकंड ए, सात सौ उनतीस जो है ये आपका थर्ड स्टेप में आ रहा है, ठीक है। अब इसके बाद ध्यान रखना कि क्या आता है, सात सौ उनतीस के बाद में फोर्थ आपका आता है, फोर्थ पोजीशन पर क्या है प्लेटफॉर्म है, हमने उसको लिख दिया। फिफ्थ पोजीशन पर क्या था आपका, फिफ्थ पोजीशन पर आपका 512 था, फिफ्थ तक ठीक है। फिर आपका जो सिक्स नंबर आपने किसको दिया था, एलिजिबिलिटी को दिया था, लेकिन यहाँ पर नंबर किसको आ रहा है तेरह सौ इकतीस। इसका मतलब ये जो इनपुट है, ये जो आपको आउटपुट दिया हुआ है, ये जो लाइन दी है, ये केवल केवल पांच स्टेप तक तो अरेंज है, पांच स्टेप तक ये अरेंज है। उसके बाद देखो जो पांच स्टेप है उनकी मैं यहाँ पर बात भी कर दे रहा हूं, एक, दो, टू ए, थ्री, फोर और फाइव, यहां तक अरेंज है। सिक्स किसको होना चाहिए था, एलिजिबिलिटी को, लेकिन यहां पर क्या आ रहा है, यहां पर आ रहा है तेरह सौ इकतीस, इसका मतलब ये वाला नंबर जो है ऐसा आ जा रहा है। फिर आपका इंक्रीजिंग आ जा रहा है, फिर थाउजेंड आ रहा है, फिर एलिजिबिलिटी, इसका मतलब सिक्स स्टेप की यहाँ पर बात नहीं की गई है। तो जो ये आउटपुट दिया है ये कौन सा स्टेप होगा, ये होगा आपका फिफ्थ स्टेप। आई होप आपको ये फंडा भी क्लियर कट हो गया होगा। ओके, अब आते हैं हम फिफ्थ क्वेश्चन के ऊपर दोस्तों। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि how many numbers are there between three four three and increasing. मतलब कि यहां पर बहुत ही गौर फरमाइएगा, क्वेश्चन कह रहा है हाउ मेनी नंबर्स, कितने यहां पर नंबर्स हैं, एलिमेंट की बात नहीं कर रहा है कि आप कंफ्यूज हो जाएं। टोटल केवल केवल आपको नंबर काउंट करने, जो आपको ये नंबर दिए हैं तेरह सौ इकतीस, सात सौ उनतीस, आपको बताना है कि कितने नंबर जो होंगे जो तीन सौ तैंतालीस और इंक्रीजिंग के बीच में आएंगे, और स्टेप नंबर कौन सा है आपका, in the third step, third step में, ठीक है। तो देखो थर्ड स्टेप को अगर आप लिखोगे तो पहला एलिमेंट इधर आ जाएगा, फिर टू, फिर टू ए और फिर आपका थर्ड आ गया, ठीक है, आ गया थर्ड एलिमेंट, थर्ड स्टेप हमारा आ गया। थर्ड स्टेप को हम लिख लेते हैं। देखो फर्स्ट पोजीशन किसकी थी, व्हीकल की थी, बी एच केवल लिख रहा हूं। सेकंड क्या था, थ्री फोर थ्री था, फिर क्या था, डिस्कस था जो ऑटो अरेंज हो गया था सेकंड ए। थर्ड पोजीशन पर क्या था आपका, सेवन टू नाइन था, थर्ड हमने लिख लिया। तो देखो क्या क्या आपका हो चुका है, वन टू टू ए और थ्री हो चुका है। अब नंबर क्या बचा इसके बाद में? इसके बाद आपका आ जाएगा क्या? तेरह सौ इकतीस जो ऑटो अरेंज नहीं है, जो अभी अनअरेंज्ड है, तेरह सौ इकतीस के बाद में आपका फिर इंक्रीजिंग आ जाएगा। बस आप यहीं पर रुक जाओ, इसके आगे लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि 343 और इंक्रीजिंग के बीच में कितने नंबर हैं, एलिमेंट नहीं पूछ रहा है, नंबर पूछ रहा है। तो सात सौ उनतीस और तेरह सौ इकतीस, तो टोटल कितने नंबर है? आपका आंसर हो जाएगा दो नंबर जो है वो दिए हुए हैं। अगर एलिमेंट पूछेगा तो एक दो तीन, तीन एलिमेंट है, ठीक है। कुछ लोग कंफ्यूज ना हो जाएं इस तरह के क्वेश्चंस में, इस वजह से मैंने यहाँ पर ये चीज़ भी आपको बता दी, क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन बहुत गौर से पढ़ना होता है। अगर आपने क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस कर दिया पढ़ने में तो वहां पर तुरंत आपका मार्क्स डिडक्ट हो जाता है। आई होप आपको आज के क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगली वीडियो में कुछ हम अदर टाइप के क्वेश्चंस भी डिस्कस इनपुट आउटपुट के करते रहेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर आपको कंप्लीट playlist मिल जाएगी, लोगों पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अदर playlist आप यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, उनको इस चैनल के बारे में बताएं ताकि वो लोग भी अपने एग्जाम्स में सफलता हासिल कर सकें। Thank you friends, have a good day.